हेलो फ्रेंड्स, मैं Noratram Loroli और आप देख रहे हैं हमारी YouTube channel Ambedkarite People's Voice को। दरअसल आप बात करेंगे हम मायावती जी की गठबंधन नीति पर और कांग्रेस से इतनी दूरी बनाने के कारण पर। दरअसल आपको बता दें कि बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने 2014 में नरेंद्र मोदी की सरकार बनने के बाद लगातार बीजेपी कांग्रेस दोनों को निशाने पर लिया था, लेकिन उन्होंने संविधान बचाने और 2 अप्रैल जैसे जन्म हुए एक एस सी एस टी अत्याचार निवारण संशोधन के बाद कहीं ना कहीं उन्होंने ये सोचा कि कांग्रेस के साथ मिलकर हम बीजेपी को रोक सकते हैं। लेकिन जब उन्हें इस चीज़ का एहसास हुआ कि कांग्रेस उनका गलत फायदा इस्तेमाल कर रही है तो उन्होंने इसे अपनी नीति को बदलाव करने की कोशिश की। लेकिन दरअसल आपको बता दें कि बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने पहले दिन से लेकर आज तक एक बात ही गठबंधन के बारे में कही है कि उन्हें सम्मानजनक सीटें मिलनी चाहिए। हालाँकि उन्होंने कभी खुलासा नहीं किया कि सम्मानजनक सीटें कितनी होनी चाहिए, लेकिन दरअसल एक चीज देखने की कोशिश की जाए तो गठबंधन उन्होंने छोटे छोटे जो क्षेत्रीय दल है करीब दस राज्यों के अंदर कर लिए हैं और वहां पर उन्होंने इसी हिसाब से किए हैं कि जहां उनको सम्मानजनक सीटें मिली है। क्योंकि इसका एक फायदा यह भी है कि बीएसपी सुप्रीमो मायावती जानती है कि उनकी पार्टी राष्ट्रीय स्तर की पार्टी है और उसको राष्ट्रीय पार्टी का जो निशान है वो बचा कर रखने के लिए हर राज्य के अंदर उसका वोट शेयर और उसके पास उम्मीदवार होने जरूरी है। इसलिए वो अगर कांग्रेस के साथ Alliance करने की कोशिश करती है तो कांग्रेस उसे या तो एक सीट देगी या दो सीट देगी, वो भी देने के लिए तैयार नहीं है और उन्हीं सीटों पर कोई गारंटी नहीं है कि कांग्रेस उनको जीता कर देगी। और अगर वो नहीं जीतते तो बीएसपी का वोट शेयर भी कमजोर होगा और उसको सीट भी नहीं मिलेगी। तो इस लिहाजा से बीएसपी को बहुत ही बड़ा जनाधार उसका जो होता है वो खिसकने का डर रहता है और इसी वजह से कांग्रेस ये चाहती है कि किसी भी प्रकार से बहुजन समाज पार्टी को अपने झांसे के अंदर लेकर उसको रोका जाए। दरअसल अगर हम बात करने की पड़े वो कोशिश करें तो बीएसपी सुप्रीमो मायावती ने हरियाणा के अंदर गठबंधन किया है, हरियाणा में गठबंधन किया है, लेकिन लोकसभा की दस सीटों में से वो आठ पर चुनाव लड़ेगी, दो सीटों पर लो, जो लोकतंत्र सुरक्षा पार्टी है वो चुनाव लड़ेगी। छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करने की कोशिश करेंगे तो वहां पर भी छह सीटों पर अभी समझौता नहीं हुआ फाइनल, लेकिन करीब करीब ये तय माना जा रहा है कि ग्यारह में से छह सीटों पर बहुजन समाज पार्टी लड़ेगी और पांच सीटों के ऊपर है अजीत जोगी की पार्टी चुनाव लड़ेगी। इसी के अलावा अगर हम महाराष्ट्र मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर तीन सीटें हैं उन्होंने समाजवादी पार्टी को दी है, बाकी सभी सीटों पर है बहुजन समाज पार्टी चुनाव लड़ेगी। और अगर हम बात करें उत्तराखंड की तो एक सीट उन्होंने समाजवादी पार्टी को दी है और चार सीटों पर यहाँ पर बहुजन समाज पार्टी चुनाव लड़ रही है। अगर हम जनसेना के गठबंधन की बात करें तो गठबंधन का अभी फाइनल तो हो चुका है, लेकिन सीटों का बंटवारा नहीं हुआ है। लेकिन ये तय है कि लोकसभा की सीटों के ऊपर बीएसपी ज्यादा सीटों पर लड़ेगी और विधानसभा की सीटों पर है वो जनसेना की पार्टी ज्यादा चुनाव लड़ेगी। इसका एक सीधा सीधा फॉर्मूला ये है कि बीएसपी सुप्रीमो मायावती अच्छी तरीके से जानती है कि उनको राष्ट्रीय सिंबल बचा कर रखने के लिए अपने हर राष्ट्र क्षेत्र के अंदर, हर राज्य के अंदर उसके पास वोट शेयर होने की जरूरत है। लेकिन कांग्रेस की रणनीति देखिए, कांग्रेस जहां बहुजन समाज की पार्टियां जैसे उत्तर प्रदेश के अंदर सपा बसपा मजबूत है, बिहार के अंदर लालू प्रसाद यादव की पार्टी आरजेडी मजबूत है, तेलंगाना के अंदर चंद्रबाबू नायडू की पार्टी मजबूत है, और तो इस प्रकार जो ये बहुजनों की जो पार्टियां हैं वो मजबूत है, वहां तो वो कम से कम कांग्रेस को है वो सीटें चाहिए। लेकिन जहां कांग्रेस मजबूत है जैसे राजस्थान, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश जैसे ये राज्य हैं जहाँ पर कांग्रेस मजबूत है और वहाँ पे बसपा का भी अच्छा खासा जनाधार है, करीब पाँच से छह परसेंट वो वोट ले हासिल करती रही है। वहाँ पर वो एक सीट भी बसपा को देने के लिए तैयार नहीं हो रही है। तो कहीं ना कहीं इस चीज को ये देखने का साफ साफ तरीका दिखाई दे रहा है कि कांग्रेस ये चाहती है कि किसी भी प्रकार से बहुजन समाज की जो पार्टियां हैं, चाहे वो बहुजन समाज पार्टी हो, चाहे जनता दल सेकुलर हो, चाहे राजद हो, चाहे हम पार्टी हो, चाहे कोई सी भी पार्टी हो बहुजन समाज की, उसको किसी भी प्रकार से आगे नहीं बढ़ने देना है। पिछले दिनों की अगर हम बात करें तो बहुजन समाज के लिए कई सारे चेहरे उभर कर सामने आए थे, जैसे मध्य प्रदेश से फूल सिंह बरैया, वो भी अब कांग्रेस में शामिल हो चुके हैं, शायद उनका एक न्यूज आई थी। और इसके अलावा जिग्नेश मेवाणी, उनको भी कांग्रेस का है वो समर्थन मिल चुका है, गुजरात से वो आए थे। और अब चंद्रशेखर है, उनको भी कांग्रेस का समर्थन मिल रहा है। और हार्दिक पटेल है, वो कांग्रेस में ज्वाइन हो चुके हैं। अल्पेश ठाकुर ओबीसी के नेता उभर कर आए थे, वो कांग्रेस में। तो मतलब जितने बहुजन समाज के जो नेता उभर उभर रहे हैं, पनप रहे हैं, उनको तो किसी भी प्रकार से कांग्रेस है वो हड़पने में कामयाब हो जाती है, लेकिन उसको अभी तक बीएसपी को हड़पने का सा, समान या उसके पास इतनी ताकत नहीं आई कि वो कैसे भी करके बीएसपी को रोक सके। ये शायद बीएसपी सुप्रीमो मायावती का दूरदृष्टि नीति का ही कोई प्रभाव है कि वो कांग्रेस की जो नीति है, चाल है, उसको अच्छी तरीके से समझकर कांग्रेस के पास जाने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होती। किसी भी प्रकार कांग्रेस ये चाहती है कि बसपा का साथ मिल जाए। उत्तर प्रदेश जहां पर वो जमीन खो चुकी है कांग्रेस, वहां पर वो बसपा का साथ पाकर फिर से दलितों के साथ जुड़ जाए और फिर किसी भी प्रकार करके बसपा से दूर हो जाएं और दलितों को अपने साथ कर लें और कांग्रेस बहुजन समाज पार्टी को किसी भी प्रकार से खत्म कर दे, यही कांग्रेस की नीति है। लेकिन बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी मायावती ने साफ कर दिया कि वो कांग्रेस और बीजेपी के अलावा देश की तीसरी बड़ी शक्ति है। और यही वजह नजारा है कि कांग्रेस ने इस समय छोटी बड़ी जो राजनीतिक दल है अलग अलग, उनमें करीब सत्रह पार्टियों से गठबंधन किया है। वहीं बहुजन समाज पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन कुमारी ने मायावती ने अभी तक दस से बारह पार्टियों से है वो गठबंधन कर लिया है। तो ये कुल मिलाकर एक रणनीति देखी जा सकती है कि तीसरा जो फ्रंट मजबूती से बन रहा है वो मायावती के ही निर्देश और दिशा निर्देश पर बन रहा है। तो एक जो मोर्चा होगा वो एक यूपीए होगा, एक एनडीए होगा, लेकिन एक तीसरा मोर्चा बन रहा है वो बहुजन समाज पार्टी के नेतृत्व में, बीएसपी सुप्रीमो मायावती के नेतृत्व में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। और आने वाले लोकसभा चुनाव में इसका कितना इफेक्ट होगा, कितना नहीं होगा, ये बहुत ज्यादा देखने दिलचस्प होगा। लेकिन आपको बता दूं कि ये सारे जो विश्लेषण है ये हकीकत है, ये टीवी पर आपको नहीं मिलेंगे, वहां पर एनडीए की न्यूज मिलेगी, यूपीए की न्यूज मिलेगी। लेकिन मायावती के निर्देशन में दस से बारह पार्टियों के साथ उन्होंने गठबंधन कर लिया है, लेकिन ये टीवी वाले कभी भी नहीं दिखाएंगे, बल्कि वो ये दिखाने की जरूर कोशिश करेगी कि बीएसपी उत्तर प्रदेश में गठबंधन करेगी, पांच से छह सीट देगी कांग्रेस को, महाराष्ट्र में करेगी, तो ये न्यूज दिखा सकती है, लेकिन ये नहीं दिखाएगी कि बीएसपी ने इतने पार्टियों के साथ गठबंधन कर लिया है और देश की तीसरी जो पार्टी है मजबूत, वो बहुजन समाज पार्टी है, जिसके साथ इतनी पार्टियां गठबंधन के अंदर मौजूद है। मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ, तब तक आपसे लेते विदा। जय भीम, जय भारत।
आप हमारे चैनल Ambedkarite People's Voice को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए और पाइए हर वीडियो की नोटिफिकेशन।